तो इसे डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं।
अमेज़ोन पर नए नए सामान वगैरह देखकर मन तो बहुत करता था लेने का, और फिर उनमें से जो अच्छा लगता था ना कार्ट में डाल देती थी, लेकिन फिर वो वहीं कार्ट में रखा रहता था, महीनों सालों लग जाते थे और फिर ऐसे ही टाइम निकलता गया।
Hello friends, welcome to my channel. हमने कई बार सुना भी है और इस चीज़ को महसूस भी किया है कि सब्र का फल मीठा होता है, लेकिन कई बार थोड़ा समय ज़्यादा लग जाता है ना किसी चीज़ में, तो हमें लगता है अब तो बहुत देर हो गई है, अब कैसे होगा, चीज़ें समय पर हो जाती तभी अच्छा लगता। लेकिन इसका लॉजिकल रीज़न ये है कि जो ऊपर वाला है ना, ये सब अच्छे से जानता है कि हमारे लिए क्या और कब ज़रूरी है। तो चीज़ें हमारे हिसाब से नहीं होती है, वो सब ऊपर वाला जानता है और सब बहुत ही अच्छे से काम हो जाते हैं। हमें सिर्फ एक चीज़ करनी है कि पेशेंस रखना है। अगर मैं अपनी बात कहूँ तो काफ़ी सालों तक ट्रांसफरेबल जॉब था हस्बैंड का। उसके बाद फाइनली हम अपने घर में शिफ्ट हुए हैं, जहाँ पर एक ही जगह पर हम सालों तक रह रहे हैं। तो इतने सारे पेशेंस के बाद फाइनली अब हम अपने घर में शिफ्ट हो गए हैं। हालांकि कई साल हो चुके हैं, फिर भी हम लोगों को लगता है ना, हम लेडीज़ों को, कि हमारा घर बहुत ही अच्छा हो, हम अपने हिसाब से घर को सजाएं, कोई भी घर में आए तो तारीफ़ करें, और लोगों की तो छोड़ो, लेकिन हमें खुद को लगता है कि हम जहाँ भी रहें हमारा kitchen और हमारा घर काफ़ी अच्छा दिखे। तो फाइनली अब मैं धीरे-धीरे अपने घर को सजाना स्टार्ट कर दी हूँ और जो भी पुराने चीज़ें थी सबको अपडेट करना अब काफ़ी इजी हो गया है, क्योंकि पहले जब रेंट वाले घर में रहते थे ना तो सब चीज़ें नहीं ले पाते थे, क्योंकि यहाँ ट्रांसफ़र वहाँ ट्रांसफ़र तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी। तो फ्रेंड्स, मैं अपने वीडियोस में हमेशा आपके साथ नए नए प्रोडक्ट्स का रिव्यू करती हूँ, क्योंकि मैं भी वो चीज़ें यूज़ करती जाती हूँ, अपनी लाइफ स्टाइल को काफ़ी अपडेट कर चुकी हूँ और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है आपके साथ भी शेयर करना। एज अ कंटेंट क्रिएटर अब काफ़ी सारे गिफ्ट्स भी हमें आने लगे हैं नए नए ब्रांड्स की तरफ से, लेकिन उन सभी का मैं ट्रू रिव्यू आपके साथ ज़रूर शेयर करती हूँ, ताकि आप भी अगर यूज़फुल लगे तो उन्हें ले पाएँ।
तो आज के वीडियो में आपके साथ बहुत सारे useful products शेयर करूंगी। सबसे पहले है पीकॉक ब्रांड की स्टेनलेस स्टील ट्रॉली, जिसमें कि हम सब्जियां, फल, आलू, प्याज वगैरह रख सकते हैं और इसका स्टील बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। इसके फ्रेम पर और इसके जितने भी रैक्स हैं, ये चार रैक वाली ट्रॉली है, इनके रैक्स पे और इनका फ्रेम सभी स्टील का बना हुआ है और इसके जो व्हील्स हैं वो भी काफ़ी मजबूत हैं। इसमें 360 रोटेशन मिल जाता है और बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस है। स्टील के कोई भी चीज़ें रहती है ना तो सबसे पहले इम्पॉर्टेंट जो बात होती है ना वो होती है फिनिशिंग की, कि कहीं धार वगैरह तो नहीं है, उसकी फिनिशिंग अच्छी है कि नहीं। लेकिन ये इतनी मजबूत है, हाथ में उठाने से ही पता चल रहा था। और इसमें काफ़ी नीचे बेस वगैरह अच्छा बना हुआ है, एकदम परफेक्ट है। आपका नॉर्मल kitchen हो या मॉड्यूलर kitchen हो, उसमें आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और इसमें काफ़ी सारी सब्जियां, फल वगैरह इसमें रख सकते हैं, बिल्कुल भी इधर उधर रखने की ज़रूरत नहीं होती है। kitchen को अच्छा सा लुक तो प्रोवाइड करते ही हैं, तो इसे साथ में असेंबल करना भी बहुत इजी था। इसमें साथ में ये हुक जो स्क्रूस वगैरह दिए हुए थे, तो अलग से कुछ लेने की ज़रूरत नहीं रहती है। इसे असेंबल करना बहुत ही ज़्यादा आसान था, मुश्किल से मुझे 10 से 15 मिनट ही लगे होंगे और बहुत ही बढ़िया तरीके से मैंने इसे टाइट कर लिया था और बस रेडी है अब ये यूज़ करने के लिए। तो अब kitchen में कितने भी सामान हो, जैसे कि फल सब्जियां वगैरह और जो छोटी-छोटी बास्केट्स हम रखते हैं लहसुन वगैरह की, उसे इधर-उधर रखने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो यदि आप इसे बाय करना चाहते हैं तो इसकी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, एक बार ज़रूर से जाके चेक कीजिएगा। नेक्स्ट प्रोडक्ट जो मैंने मंगवाया था kitchen की क्लीनिंग के लिए वो है ये Mini Mop, जिसको कि यूज़ करने पर बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। जो भी पानी वगैरह गिरा रहता है ना प्लेटफॉर्म पर, उसे अच्छे से सोक कर लेता है। तो देखिए कुछ इस तरह से इसकी फंक्शनिंग रहती है। इसको हम इस तरह से पुश करते हैं तो ऊपर की तरफ वाइपर आ जाता है, जिसमें कि बहुत ही बढ़िया ये स्पंज लगा हुआ होता है, हेड है ये। इसे अटैच करना काफ़ी ज़्यादा इजी है और इसको हम चाहें तो अच्छे से निकाल के और वॉश भी कर सकते हैं। इसको सफाई इससे करने के बाद हम इस तरह से इसको पीछे की तरफ खींचते हैं तो ये अच्छे से पानी जो है ना इसका निथर जाता है। तो इसे भी आप ट्राई कर सकते हैं। kitchen में लुक तो बढ़िया देता ही है और सफाई भी झटपट हो जाती है। जैसे टॉवल वगैरह रहते हैं जिनसे हम सफाई करते हैं, तो उनसे अगर कुछ पानी वगैरह पहुंचते हैं ना तो उसको बार-बार निचोड़ना पड़ता है। और अगर हमें तुरंत नहीं निचोड़ना होता है, अगर हम दूसरा काम ऑलरेडी कर रहे होते हैं, हम चाहें तो बाद में भी निचोड़ सकते हैं। तो इसमें ये सबसे अच्छी बात लगी कि ये जो पानी को है ना बहुत अच्छे से सोख लेता है। और जैसे कपड़े इधर उधर रखे रहते हैं तो इसको अच्छे से एक जगह पर हैंग कर सकते हैं। ये भी काफ़ी इसमें अच्छी चीज़ लगी। बाकी थोड़ा सा प्राइस ही है, आप इसे चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। लिंक इसकी भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, अगर आज का video आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लग रहा है ना तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को Subscribe भी कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियोस आप आगे भी देख पाएँ। तो ये है ओवर द डोर हुक।
इसको आप अगर आप रेंटल अपार्टमेंट वगैरह में रहते हैं तो वहाँ पर बहुत ही ज़रूरी और यूज़फुल प्रोडक्ट है। हम अक्सर ये चाहते हैं कि वहाँ पर छेद वगैरह, ड्रिल वगैरह ना कराना पड़े, और अगर हम करवा भी लेते हैं ना तो वो चीज़ हम फिर उठा के नेक्स्ट जो हमारा घर रहता है वहाँ पर हम ले नहीं जा पाते हैं ट्रांसफ़र में। तो इसकी सबसे खासियत ये है कि हम इसमें अपना काम भी इजीली कर पाते हैं, काफ़ी ड्यूरेबल है, इस पर जो भी हैंग करना होता है हम अच्छे से हैंग कर पाते हैं। और इस पर सात हुक है, इसमें अलग अलग साइजेस का भी अवेलेबल है ओवर द डोर हुक, तो इसको भी आप ट्राई कर सकते हो। स्पेशली ये आपका खर्चा बहुत बचाने वाला है, कारपेंटर वगैरह को बुला के और ड्रिल करवाने की ज़रूरत तो नहीं पड़ती है इसमें। तो इसी तरह के नए नए प्रोडक्ट्स का यूज़ करना मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और इससे हमारी लाइफ स्टाइल भी अपडेट हो जाती है। तो ये है बहुत ही बढ़िया नाइफ़ sharpner, इसमें तीन स्टेप हैं। जब भी हम घर में नाइफ़ वगैरह यूज़ करते हैं ना तो कुछ ही समय बाद हम देखते हैं कि वो प्रॉपर वर्क नहीं कर रहे होते हैं। एक्चुअली पूरे नाइफ़ तो अच्छे ही रखे रहते हैं, लेकिन केवल उनकी शार्पनेस जो है वो ख़राब हो चुकी होती है। रसोई में तो चक्कू छुरी का दिन भर काम रहता है, तो हम इतने सारे चक्कू छुरी अगर हम डिस्कार्ड करते जाएंगे, नए खरीदेंगे, तो उतने प्राइस में इजीली ये नाइफ़ sharpner आ जाएगा। और देखिए धार कितनी अच्छी हो गई है, मैं तो बिल्कुल ही सरप्राइज़ थी। मैं एक्चुअली परचेज़ करने से पहले सोच रही थी कि वाकई में इतने अच्छे से वर्क करता है कि नहीं, चलो ट्राई करते हैं। लेकिन इसको जब मैंने यूज़ किया तो रिज़ल्ट बहुत ही बढ़िया है। आप खुद ट्राई कर लीजिएगा इसको एक बार ज़रूर से।
तो ये थे आज के कुछ प्रोडक्ट्स। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो और थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करके चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.